बिग बॉस 17 के लिए आमीर अली को अप्रोच किया गया है आमीर अली बहुत सारे सीरियल्स में जो है अल्रीडी दिखाई दिये हैं काफी हैंसम भी है, लड़कियां जो है उनके उपर काफे ज़दा मरती भी है और तो और इनको अब नहीं पहले भी काफी बार अप्रोच किया गया है बिग बॉस की तरफ से पर अब जो है अंदर की खबर जो है अब मेरे हाथ लगी है कि आमीर अली को जो है 17 के लिए भी अप्रोच किया गया है जब पहले अप्रोच किया गया था तब इन्होंने खुद बोला था कि मुझे मैं Big Boss का बहुत बड़ा फैन हूँ पर मैं Big Boss material नहीं हूँ मुझे नहीं लगता कि वो Big Boss उनको नहीं लगता है कि वो जो है Big Boss के लिए बने है पर इस बार फिर से बात हो रही है क्या मालुम क्या हो और तो और जो आमीर अली है ये actually में शादेशुदा है डिवॉसी है और शमीता शेती के साथ हाली में ही इनका बहुत बड़ा नाम जुडा है कि ये शमीता शेती को डेट कर रही है पर उसके उपर जो है इन्होंने clear cut एक चीज बोली कि शबिता जो है मेरी बहुत अच्छी दोस्त है हम होटल में खाना खाने गए थे हम उससे पहले जो है काफ़ी बर movies वगरा देखने के लिए जाते थे पर ये सब अभवाओं के कारण हमने वो भी सब चीज़े करनी बंद कर दी है कि मैं किसी के भी साथ रहता हूँ तो मैं उसको डेट थोड़ी न कर रहा हूँ दोस्त भी होते है तो हम लोग दोस्त है मैं भी single हूँ मैं किसी के साथ नहीं हूँ किसी के भी साथ relation में नहीं हूँ ये बात जो है इन्होंने बोलती अब जो है काफित सारी बाते उठ रही है अब देखेंगे कि इन्होंने खुद अपने आपको बोला है कि ये बिग बॉस माटीरियल नहीं है और जो बंदा ऐसा सोचता है वो बंदा जादा पसंद भी किया जाता और कुछ लोग ऐसे भी डरते हैं कि इतना अच्छा नाम है वहाँ पर जाने के बाद जो है अच्छे अच्छे लोगों का जो नाम होता वो पुरा मिट्टी में मिलके आता है बिग बॉस में कुछ मिट्टी में मिले हुए नाम जो है वो आसमान छूके आते हैं बिग बॉस एक ऐसा मांच है देखेंगे अब और क्या नाम आएंगे और बहुत जल्द बिग बॉस से 17 शुरू होने वाला है उसकी डेट्स पर गारा अल्रेडी बता चुकी इसी के साथ मैं लेती हुए उन साथ से नमस्कार